नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का अपने एक और नए वीडियो में, जहां पर आज हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं इस बने हुए मकान के बारे में पूरी तथा कंप्लीट जानकारी लेकर। तो दोस्तों, अगर आप सभी इस बने हुए मकान के बारे में पूरी तथा कंप्लीट जानकारी को हासिल करना चाहते हैं, अगर आप जानना चाहते हैं कि यह मकान कहां पर बिकाऊ है, इस मकान की लोकेशन क्या है, मकान कितने स्क्वायर फीट में बना हुआ है, मकान की कीमत क्या है, मकान को खरीदते वक्त आपको कोई परेशानी होगी कि नहीं होगी, तो सारी जानकारी को प्राप्त करने के लिए बने रहिए आप सभी हमारे इस वीडियो के अंत तक, क्योंकि मैंने आपको इसी छोटी सी वीडियो के माध्यम से इस बने हुए मकान के बारे में पूरी तरह कंप्लीट जानकारी दे दी है। और साथ में यह भी बता दिया गया है कि यह मकान कहाँ पर बिकाऊ है, इस मकान की लोकेशन क्या है, मकान कितने प्राइस तक बिकाऊ है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी का बटन दबा दें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी इस वीडियो को और आपको दे देते हैं इस बने हुए मकान के बारे में पूरी तरह कंप्लीट जानकारी के बारे में। तो दोस्तों, यह जो मकान आपको दिखाया जा रहा है, यह मकान कुल टोटल आपको 1200 स्क्वायर फीट की ज़मीन पर बना हुआ देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं इस बने हुए मकान में रूम की संख्या के बारे में। तो दोस्तों, इस मकान में आपको जो रूम की संख्या मिलेगी, लगभग आपको इसमें छः रूम बने हुए देखने को मिल जाएंगे, जिसमें से दो बेडरूम, बाथरूम, किचन, टॉयलेट, बरामदा, बालकनी, drawing room, dining area hall और एक आपको पूजा रूम देखने को मिल जाता है। इस मकान के साइड के रास्ते के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, इस बिकाऊ मकान का आपको जो साइड का रास्ता मिलेगा वह लगभग आपको नौ फीट चौड़ा देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको इस मकान तक आने जाने के लिए किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत व कोई भी परेशानी आपको नहीं होने वाली है। आप इस मकान तक अपनी फोर व्हीलर व टू व्हीलर गाड़ी बड़े आराम से ले जा सकते हैं। आने जाने के लिए किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत व कोई भी परेशानी नहीं होगी। बात कर लेते हैं पानी की व्यवस्था के बारे में। तो दोस्तों, इस बिकाऊ मकान में आपको जो पानी की व्यवस्था मिलेगी वह समरसेबल के माध्यम से प्राप्त हो जाएगी, जो कि आपको इसमें समरसेबल के माध्यम से पानी मिलेगा। वहीं पर इस मकान में आपको TV, fridge, cooler, washing machine ये सब कुछ लगा हुआ देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं कीमत के बारे में। तो दोस्तों, ऑनर ने अपने इस बिकाऊ मकान की कीमत सिर्फ और सिर्फ चौदह लाख रुपए रखी है, जो कि चौदह लाख रुपए में यह मकान अपना बेचना चाहते हैं। तो दोस्तों, अगर आप लोगों के पास चौदह लाख का बजट है और इतने बजट के साथ अगर आप इस मकान को खरीद सकते हैं, परचेस कर सकते हैं, तो देरी ना करते हुए आप हमें कमेंट माध्यम से वह हमारे यूट्यूब के अबाउट सेक्शन में जा कर के वहाँ पर आपको जो ईमेल आईडी दिखेगी उस ईमेल आईडी के माध्यम से भी आप हमसे बता सकते हैं। तो हम आपकी बात इस मकान के ऑनर से करवाएंगे और यह मकान दिलवाने में आपकी पूरी से पूरी सहायता करेंगे। अगर आप कम कीमत वाला मकान लेना चाहते हैं तब भी आप हमसे बता सकते हैं कि आपको किस लोकेशन पर कहां पर मकान चाहिए व कितने प्राइस तक मकान चाहिए। तो वहां के प्रॉपर्टी डीलर से संपर्क करके हम आपके बताए गए लोकेशन की वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करेंगे ताकि आपको भी आपके द्वारा बताए गए लोकेशन के मकान मिल सकें और आप उस मकान में सबसे पहले शिफ्ट हो सकें। बात कर लेते हैं इस मकान की लोकेशन के बारे में कि मकान कहाँ पर बिकाऊ है, कहाँ पर स्थित है। तो दोस्तों, यह मकान आपको उत्तर प्रदेश के राज्य सिद्धार्थनगर में मकान देखने को मिल जाता है, जो कि सिद्धार्थनगर में ये आपको गोल चौक चौराहे के जस्ट एक किलोमीटर आगे नेशनल डे पब्लिक स्कूल के जस्ट बगल में ही यह मकान देखने को मिल जाता है, जो कि वहीं पर यह मकान स्थित है। तो दोस्तों, तब तक के लिए हम अपनी इस वीडियो से अलविदा चाहते हैं। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो के साथ, वह किसी अन्य सस्ते से भी सस्ते बिकाऊ मकान के साथ। तब तक के लिए दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। Thanks for watching this video.